नमस्कार मित्रों आप सभी का एक बार फिर हिंदी पौरानिक कथाए में स्वागत है। दोस्तों आज हम आपको बेटियां पराई क्यों होती है, इस पर एक कहानी सुनाने वाले हैं। और यह कहानी बेटियों के साथ साथ बेटों को भी जरूर से जरूर सुननी चाहिए। आज यह कहानी बेटे या बेटी ने सुन ली तो उस व्यक्ति का कल्यान होने से कोई भी नहीं रोक सकता है। दोस्तों भारतिय समाज में बेटियों को पराया मानने की धारणा अनेक दश्कों से चलिया रही है। यह सोच किसी भी समाज के लिए विकास के रास्ते में एक बड़ी रुकावट बन सकती है। दोस्तों भारतिय समाज धार्मिक, सांस्कृतिक और एतिहासिक विशिष्टताओं से भरा हुआ है। उसके जीवन में परिशानिया आएगी नई नई और उसे सुख की बजाय दुख ज्यादा मिलेगा। दोस्तों इश्वर कहते हैं कि जो भी व्यक्ति अच्छे तरीके से पूजा पाठ करता है, उसे मैं स्विकार करता हूँ, उसकी हर मनोकामना को मैं पूरा करता हूँ। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अभी ही वीडियो को लाइक कर और नीचे कमेंट बॉक्स में लिख दो सच्चे दिल से जय जय बजरनबली। इस कहानी को सुनने के बाद दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा। कुछ समाजों में पुरानी सोच या धार्मिक अनुष्ठान के कारण बेटियों को पराया समझा जाता है। यहां तक कि कुछ लोग इसे धरोहरी परंपरा के भाग के रूप में भी देखते हैं, जिसमें लड़की को उसके पती के घर जाने का ततकाल इच्छुख होना समझा जाता है। अब यहां पर कुछ दोस्त ऐसे भी होंगे जो हमारी बातों को हलके में लेंगे क्योंकि उन्हें वास्तुशास्त्र का ज्यान नहीं है। इस पर एक कहावत भी प्रचलित है कि बंदर क्या जाने अदरक्का स्वाद अर्थ यह है कोई भी व्यक्ति वास्तुशास्त्र के बारे में नहीं जानता है कि बेटियों को कितना महत्वपून बताया गया है तो फिर इन उपायों में या वीडियो देखने वह विश्वास ह नहीं करता है इसलिए दोस्तों सही सटीक एक सौ परसेंट जानकारी के साथ में जानने के लिए इस वीडियो से जुड़ जाना दोस्तों वीडियो को आगे बढ़ाते हैं दोस्तों आपके पास अभी जितने भी काम है उनको साइड में रख दीजिए ध्यानपूर्वक जो आपको बताया जा रहा है उसे देखिए और सुनिए तो दोस्तों दिल थाम के इस कहाने को जरूर सुने एक दोस्तों गाउं में एक समझदार और साहसी लड़की नाम राधा रहती थी वह गाउं की सबसे प्रशिद और खुशियों से भरी हुई थी राधा पापा की एक ऐसी बेटी की जो कभी डरती नहीं थी हर खराब परिस्थितियों में आगे बढ़ना जानती थी राधा दोस्तों राधा के पिता श्रीमान धूपती एक गरीब किसान थे जो अपनी प्रिय बेटी के लिए सब कुछ करने के लिए तयार थे राधा उनके लिए गर्व की बात थी और उनके दिल में सबसे महत्वपूर्ण थी राधा के पिता गरीब किसान होने के बावजूद भी अपनी बेटी को हाई लेवल की पढ़ाई कम्पलीट करें और उसके जितने भी सपने थे पढ़ाई से संबंधित उनको पूरा करने के लिए राधा का पिता दिन रात मिहंत करता था राधा का पिता बेटियों को बोज नहीं मानता था और ना ही पराया धन समझता था अधा का पिता मन में ही सोचता रहता था कि मैं अपनी बेटी को हर वह खुशी दूंगा जिसे मैं दे सकता हूँ इस बेटी को मैं थोड़ी सी भी किसी चीज की कमी नहीं होने दूंगा इस तरह से राधा क्या पिता अपनी बेटी से प्यार बहुत ज्यादा करता था राधा भी अपने पिताजी से बहुत ही ज्यादा प्यार करती थी दोस्तों गाओं में अपने संस्कृती और रितिरिवाज के कारण लोग बेटों की खूबसूर्ती को गर्व से देखते थे कभी भी राधा का पिता घर से बाहर निकलता और बाजार की तरफ जाता तो देखता था कि ऐसे लोग थे जो बोलते थे कि राधा के पिता से अरे बेटी को इतना क्यों पढ़ाना है वह तो पराया धन है और बोलते थे कि तुम राधा के पिता हो राधा को पढ़ाने लिखान वह बेटे में परिवर्तित नहीं हो जाएगी बेटी ही रहेगी ऐसा लोग बाजार में जब राधा का पिता जाता था तब सब यह बात बोलते थे और खेती तय कि तुम अपनी बेटियों को इतना लाड़ प्यार से मत रखो और उन्हें आगे की पढ़ाई ना करा कर उनकी श अचानक दिल का दोरा पड़ गया वह बहुत कमजोर हो गये और अस्पताल में भरती होने की आवशकता हुई राधा और उसकी मा को अपने पिता को देखते हुए बहुत चिंता हुई राधा अपने पिताजी की दिल का दौरा पर जाने की वजह से वह बहुत चिंतित हो गई और तेज तेज रोने लगी पिताजी तुम जल्दी ही ठीक हो जाओगे मैं भगवान से प्रार्थना करती हूँ बार बार यह लाइन दोर आती रही राधा अपनी पिता के लिए रिपोर्ट्स आने के बाद दौक्तर खुशियों से भरे हुए चेहरे के साथ राधा के पास आए दौक्तर ने कहा तुम्हारे पिता ठीक हो रहे हैं लेकिन उन्हें ठीक तरह से देखभाल की जुरुरत है प्राधा को राहत मिली और वह भगवान से धन्यवाद करते हुए अस्पताल से घर लोटी दोस्तों घर वापस आकर राधा ने जोर जोर से अपने माबाप को गले लगाया और राधा अपने मा और बाप दोनों को ही काफी देर तक गले लगा के रखा और एक ही बात बोलती रही भगवान से कहा है भगवान चाहे भले ही मेरी जान ले लेना परंतु मेरे माता-पिता को कुछ नहीं होना चाहिए ऐसा रोरो कर भगवान से कहने लगी। माबाप अपनी बेटी के इस प्यार को देखकर वह भी रोने लग गए और बेटी को खूब गले लगाया और आपस में माबाप और बेटी काफी देर तक रोए रोती रोती बाप से कहने लगी राधा इस दुनिया में मेरा कोई नहीं है आपके सिवा है जो मुझे इतना प्यार और सपोर्ट करता है आपने ही मेरी पढ़ाई पूरी कर भाई लोगों के इतने ताने सुनने के बाद औ और बार-बार ऐसे बोलती रही राधा कि तुम्हें कुछ नहीं होने दूंगी मैं मेरी जान क्यों ना चली जाए और दोस्तों आगे समय के चलते दिन और बीते गए और राधा के पिता की सेहत में सुधार होने के बाद भी उनकी सेहत बिलकुल ठीक नहीं हुई एक दिन उन्हें अचानक से बहुत खराब लगने लगा वे वापस से अस्पताल ले जाए गए वहां डॉक्तरों ने जाच की और उन्हें एक खराब समाचार सुनाया डॉक्तर ने कहा हमें खेध है श्रीमान भूपती लेकिन आपकी सेहत इतनी खराब है कि हम आपको अब और कुछ नहीं कर सकते अपनों के मुह से राधा ने अपने पिताजी को लेकर यह बात सुनी की हमें खेध है हम आगे कुछ भी नहीं कर सकते जैसे ही दोस्तों यह बात सुनी राधा ने अपने पिताजी के लिए तो राधा चिलाने लगी और दीवार पर अपना सिर मारने लगी और अंत में राधा बेहोश हो गई। राधा बेटी मैं तुम से एक आखिरी विश्वास करने के लिए कहना चाहता हूँ। मैं अभी यहां से चला जाओंगा लेकिन मुझे यह शांती मिल रही है कि मैंने तुम्हें सब कुछ सिखाया है और तुम अपनी जिन्दगी में बहुत आगे जाओगी। मैं जानता हूँ कि तुम अपने सपनों को पूरा करोगी और मुझे गर्व होगा कि तुम मेरी बेटी हो। राधा के पिता के शव का अंतिन संसकार किया गया और उसके बाद से राधा ने अपने पिता के वचन को पूरा करने का निश्चय किया। उसने पढ़ाई को और मजबूती से जारी रखा और एक उच्च शिक्षा हासिल करके उसने गाव के लोगों को यह सिखाया कि बेटिया बोच नहीं बलकि समाज के लिए गर्व की बात होती है राधा ने अपने पिता के जाने के बाद भी उनका साथ बसा रखा और उन्हें अपने दिल में हमेशा याद किया वह बेटियों के अधिकार की लड़ाई लड़ने में अपना समय और शक्ती लगाती रही उसके अंदर एक पिता की मृत्यू के गहरे दर्थ के साथ भी एक बेटी के सपनों को पूरा करने की इच्छा थी यही कहानी देखने के बाद लोग रधा को सम्मान देने लगे और उसे बेटी पराई कहने वाले अब उसके समर्थन में थे रधा ने अपने पिता के उफ़ार के रूप में उस समाज को दिखाया कि बेटिया पराई नहीं होती बलकि वे ही हमारे समाज की शान है दोस्तों हर समाज की रचना उसमें शामिल व्यक्तियों द्वारा निर्मित होती है और बेटियां उन शक्तिशाली व्यक्तियों में से एक हैं जो समाज के विकास और सम्रिध्धी में महत्वपूर्ण योगदान देती हैं बेटियां हमारे समाज की एक अन्मोल धरोहर हैं और उनके मौजूदा समय में स्थानांतरित होने की आवश्चक्ता है और बेटियों के शिक्षा में योगदान से वे समाज के लिए अधिक समर्थ और जागरूग नागरिक बनती हैं उन्हें शिक्षा के द्वारा समाज की समस्याओं को समझने और उन्हें समाधान करने की क्षमता प्राप्थ होती है बेटियों की शिक्षा से वे अपने परिवार, समाज और देश के लिए सकारात्मक परिवर्तन का अधिकारी बनती है दोस्तों बेटियां संसार के लिए शांती और सम्रिध्धी के लिए महत्वपूर्ण है उनकी सक्रिय भूमिका ने विश्व के विभिन क्षेत्रों में समझोते, संधी और सौहार्थ को स्थापित किया है बेटियों के माध्यम से हम समझते हैं कि विश्व भर के लोग एक दूसरे से कैसे जुड़ सकते हैं और सहयोग कर सकते हैं दोस्तों हर समाज की रचना उसमें शामिल व्यक्तियों द्वारा निर्मित होती है और बेटियां उन शक्तिशाली व्यक्तियों में से एक हैं जो समाज के विकास और सम्रिध्धी में महत्वपूर्ण योगदान देती हैं। बेटियां हमारे समाज की एक अन्मोल धरोहर हैं और उनके मौजूदा समय में स्थानांतरित होने की आवश्शक्ता है और बेटियों के शिक्षा में योगदान से वे समाज के लिए अधिक समर्थ और जाग्रूक नागरिक बनती हैं। उन्हें शिक्षा के द्वारा समाज की समस्याओं को समझने और उन्हें समाधान करने की क्षमता प्राप्त होती है बेटियों की शिक्षा से वे अपने परिवार, समाज और देश के लिए सकारात्मक परिवर्तन का अधिकारी बनती है दोस्तों बेटियां संसार के लिए शांती और सम्रिध्धी के लिए महत्वपूर्ण है उनकी सक्रिय भूमिका ने विश्व के विभिन क्षेत्रों में समझोते, संधी और सौहार्थ को स्थापित किया है बेटियों के माध्यन से हम समझते हैं कि विश्व भर के लोग एक दूसरे से कैसे जुर सकते हैं और सहयोग कर सकते हैं